Hello friends, how are you, कैसे आप सभी? मैं मोहित एक बार फिर आप सभी का आपके अपने परिवार exampur पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। हम exampur क्रम से क्रांति की ओर। कैसे हैं आप दोस्तों, साथियों, प्यारे भाई और बहनों? आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, घर पे होंगे और सेफ होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की क्लास होने वाली है UPSI 2017 का जो पेपर है वो है अट्ठारहवें नंबर की क्लास। इसमें UPSI 2017 के मैं डेली क्वेश्चंस करा रहा हूँ, हर दिन 20 क्वेश्चन लेके आता हूँ और दो दिन में आपका पूरा शिफ्ट खत्म हो जाती है। तो प्यारे दोस्तों देखिए, जुड़े रहिएगा, पूरी क्लास को शानदार तरीके से हम लेके चलेंगे, गर्दा काटेंगे शानदार वाला, ठीक है। तो आपको शुरू से लेकर आखिरी तक क्लास लेनी है और सारे क्वेश्चंस देखने हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस UPSI 2017 में पूछे गए थे, इनका क्या सॉल्यूशन हो सकता है। इस सारी पीडीएफ को मैं exampur ऑफिशियल ऐप पर डलवा रहा हूँ। आप फ्री कोर्स के अंदर जाके UPSI वाली प्लेलिस्ट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मैं शुरू करता हूँ आज की क्लास। एक बार आप सभी लोग इस क्लास को व्हाट्सएप स्टेटस पे या फिर जिस तरीके से आप चाहे शेयर कर सकते हैं, जल्दी से शेयर कर दीजिए। आपकी क्लास का पहला क्वेश्चन आपके लिए लगाने जा रहा हूँ। I hope आपने शेयर कर लिया होगा। इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे। ये है आज की क्लास का पहला सवाल। क्वेश्चन काफी आसान रहेगा। एक वर्ग के क्षेत्रफल में प्रतिशत वृद्धि को ज्ञात कीजिए यदि भुजा 40% बढ़ा दी गई है। देखिए, एक तो रेशियो मेथड है, एक फॉर्मूला मेथड है। आपने 40 बढ़ाई, ठीक है, तो 40 गुना 40 बटे 100, एक तरीका तो ये है, ठीक है। तो आप इसे कर सकते हैं, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये A plus B plus A B by hundred, एक तो ये तरीका है, ठीक है, फॉर्मूला सूत्र विधि। एक तरीका क्या हो सकता है भाई, आपको पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है। आप कहेंगे सर साइड का वर्ग भुजा का वर्ग है ना, तो पहले मैं मान लेता हूँ ए वन स्क्वायर था उसका क्षेत्रफल, अब ए टू स्क्वायर है। अच्छा, पहले साइड कितनी थी, 40% की फ्रैक्शन क्या होती है? आप कहेंगे सर 40 की फ्रैक्शन बनेगी चार बटे दस, तो पहले 10 था, अब 4 ज्यादा है यानी कि 14 है, तो पहले 10 था अब 14 है, तो 10 का वर्ग करिए, साइड का वर्ग हो जाएगा, और 14 का वर्ग करिए, ये साइड का हो गया, ये 100 से एक सौ छियानवे हो गया। 14 का वर्ग क्या होता है, एक सौ छियानवे, वन नाइन्टी सिक्स। तो आप ही मुझे बताइए, जो पहले क्षेत्रफल था वो 100 था, अब एक सौ छियानवे है, तो कितने प्रतिशत की वृद्धि है, 96%। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। मैं अगला क्वेश्चन आपके लिए लगा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर आप देख लीजिएगा 2, ठीक है। ये देखिए, देखिए आपने पढ़ लिया होगा, मैं बता देता हूँ, बहुत ही शानदार एकदम खत्म सा मिट्टी सा सवाल है एकदम, है ना। पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन खत्म ही है। एक कक्षा में 50 छात्रों का औसत वजन 58 किलोग्राम है, उनमें से 6 जिनका औसत वजन 45 किलोग्राम है कक्षा छोड़ देते हैं और अन्य 6 छात्र जिनका औसत वजन 54 किलोग्राम है कक्षा में शामिल होते हैं। कक्षा का नया औसत बताइए कितना होगा। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। आप ना इस तरीके के क्वेश्चन पे भाई मुझे बताइए, पहले 50 छात्रों का औसत वजन कितना है, 58 केजी, कोई दिक्कत नहीं है, ये 50 बच्चों का है। अब हुआ क्या, बच्चे तो आज भी 50 ही है, बट 6 जिनका वजन कितना था 45, उनकी जगह 6 नए आए, 6 को रिप्लेस किया गया जिनका औसत वजन 54 है। मुझे बताइए 54 और 45 का अंतर कितना है, 9, यानी कि जो बंदे आ रहे हैं वे कितने बंदे आ रहे हैं, 6, और सभी के पास में 9-9 किलोग्राम वजन ज्यादा है, तो इतना वजन टोटल ज्यादा है, तो ये फिर से 50 जगह शेयर हो जाएगा, ठीक है, सभी में। तो इसे 50 से भाग देना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, तो मैं 2 से ऊपर नीचे गुना कर देता हूँ। तो देखिए नौ छह चौवन दूनी एक सौ आठ, एक सौ आठ को 100 से भाग देंगे तो कितना आएगा, एक point zero eight, one point zero eight. ये आप जोड़ सकते हैं और बताइए इस क्वेश्चन का आंसर सभी का आ रहा था क्या उनसठ पॉइंट जीरो आठ? जितने बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर उनसठ पॉइंट जीरो आठ दे रहे थे बिल्कुल सही है। मैं अगला क्वेश्चन चलता हूँ, बहुत ही शानदार, देख लीजिए आप यहाँ से भी देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आ जाता है 3, इसको पढ़िए, इसको कोशिश करिए कैसे करेंगे। आपने पढ़ लिया होगा क्वेश्चन, इसमें कुछ है नहीं है ना, देखते ही बनना चाहिए, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। भाई आप मुझे एक चीज बताएँ, ये आपको कुछ ऐसा लग रहा है कि अगर मैं इस पूरे टर्म को ए मान लूं तो ये ए क्यूब, और इसके पूरे टर्म को बी मान लूं तो ए माइनस बी क्यूब, ठीक है। अब ये डिवाइड में है तो इसे नीचे लिख लेता हूं। ये देखिए 40 में 47 जोड़ेंगे तो 87, यानी कि ये फिर से ए स्क्वायर हो गया। और अगर मैं कहूं ये इन दोनों को जोड़िए पॉइंट वन आता है कि नहीं आता है भाई, दशमलव जीरो पांच और दशमलव जीरो पांच को जोड़ेंगे तो पॉइंट वन, यानी कि ये आपका जो दिया गया है ना सीधे सीधे बी, बी का स्क्वायर दिया गया है। और ये क्या है, इन दोनों को मल्टीप्लाई यानी कि ए बी। और आपको पता होना चाहिए कि A cube minus B cube बराबर क्या होता है, A minus B into A square plus B square plus A B. अब ये तो इधर आ गया तो बचा क्या, ए माइनस बी, यानी कि आपको सिंपल सा इतना करना है, पॉइंट एट सेवन जो आपका ए है इसमें से आपको क्या घटा देना है, इसमें से पॉइंट वन घटा देना है। तो पॉइंट वन घटाइए तो इस क्वेश्चन का आंसर पॉइंट सेवन सेवन आना चाहिए। पॉइंट सेवन सेवन का है ये, खत्म क्वेश्चन है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चले तो सिर्फ ए माइनस बी को आपको ध्यान रखना है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा ये। I hope आपने ऐसे ही किया होगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर 4, इसे पढ़िए आप, इसे करिए।
देखिए आपने पढ़ लिया होगा तो मैं एक बार पढ़ के बता देता हूँ क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। 18 वर्ष पूर्व मुरली विजय की आयु का योग फल उनकी वर्तमान आयु के योगफल की आधी थी। मतलब अट्ठारह पुरुष की अगर मैं अठारह अठारह वर्ष पूर्व की अगर मैं बात करूं तो मुरली और विजय की जो आयु का योग है वो उनकी वर्तमान आयु के योग का आधा है। ठीक है, यदि मुरली की आयु विजय की आयु से दुगनी हो तो मुरली की वर्तमान आयु क्या होगी। देखिए आपने कर लिया हो तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं इसको कैसे करता हूँ। देखिए एक बात देखिए, जब भी कोई क्वेश्चन इस तरह का आए तो मैं एक तरीके से काम करता हूँ, मैं इनके नाम के हिसाब से इनकी वर्तमान आयु मान लेता हूँ। मैं मान लेता हूँ कि मुरली की वर्तमान आयु एम है और विजय की वर्तमान आयु वी है, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई। तो मुरली को भी अठारह वर्ष पहले चलते हैं लेके और विजय को भी अठारह वर्ष पहले चलते हैं, तो दोनों का जो योग है वो मुरली और विजय की वर्तमान आयु यही मानिए के आधे के बराबर है। अब देखिए m प्लस वी माइनस छत्तीस हो जाएगा, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। m प्लस वी माइनस छत्तीस और माइनस, और ये इधर दो मल्टीप्लाई होगा तो मैं डायरेक्ट ही लिख देता हूँ, m प्लस वी को डबल करिए और छत्तीस का भी डबल करिए, सॉरी माइनस रहेगा बहत्तर, और बराबर में किसका आया, m प्लस वी के। अब देखिए यानी कि मैं ये कह सकता हूँ m प्लस वी की जो वैल्यू आ रही है वो बहत्तर के बराबर आ रही है। भाई twice of m plus v में से m प्लस वी घटा दीजिए तो कितना बचेगा, m प्लस वी की वैल्यू बहत्तर। ये हो गया आपका एक पार्ट। अब यहां से आपको एक चीज और पता है कि जो देखिए यहां से देखिएगा, यदि मुरली की आयु विजय की आयु की दुगनी हो, यानी कि मुरली और विजय की आयु में जो रेशियो है वो दो रेशियो एक का है। हमारे हिसाब से दोनों की आयु का योग कितना है तीन, और इनके हिसाब से कितना आया था बहत्तर, तो कितना गुना हुआ चौबीस गुना। अब मैं जिसकी चाहूँ उसकी निकाल सकता हूँ भाई, तीन का मतलब बहत्तर तो एक का मतलब चौबीस, तो जिसकी भी चाहे मुरली की पूछा है तो अड़तालीस हो जाएगी, अगर आपसे जानना चाहता विजय की बताओ तो विजय की चौबीस हो जाती, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे पहले ये निकाल के लेके आना पड़ेगा आपको, ठीक है, क्लियर है ना। तो बस यहाँ से क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, खत्म है। आगे क्वेश्चन पे चलता हूँ, आई होप आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, देखिए मैंने इसी तरीके से, कभी गलती नहीं होगी अगर आप इस तरीके से क्वेश्चन को करेंगे। क्वेश्चन नंबर पांच आ जाता है, ये बताइए।
देखिए संख्या one two three to four ये हैश एट फोर में इसकी जगह क्या आएगा, मतलब ये वैल्यू जानना चाहता है, और ये किससे डिविजिबल है, आठ से। अच्छा आप मुझे बताइए कोई भी नंबर आठ से डिविजिबल कब होता है? जब उसके आखिरी के तीन अंक डिविजिबल होते हैं। ये सर नो भाई। तो हैश की जगह क्या रखे, तो बाई ऑप्शन में जाइए आप। मैं हैश की जगह आठ रखता हूं तो ये आठ सौ चौरासी हो जाएगा, है ना। पहला ऑप्शन रख के देखते हैं, तो आठ से भाग दीजिए, क्या ये कटता है? भाई बिल्कुल नहीं कटता है, आठ से तो ये कटेगा नहीं। अब मैं छह रख के देखता हूं तो ये छह सौ चौरासी हो जाएगा, है ना। अगर मैंने इसको हैश की जगह सिक्स रखा, इस ऑप्शन पे आ जाइए, तो क्या ये आठ से कटता है? आठ अट्ठी चौसठ, चार नहीं कटेगा। अब मैं रखा नौ, अब ये हो गया नौ सौ चौरासी। अब देखिए नौ, ये नौ सौ चौरासी कटता है क्या? आठ एक आठ, एक बचेगा, आठ दूनी सोलह और आठ तीन चौबीस, ये कटता है। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर है। ये नहीं हो सकता, यह नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता, तो नो होगा। जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर नो दे रहे थे, बाई ऑप्शन नहीं करिएगा, नो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। मैं अगला क्वेश्चन लगाता हूं आपके लिए, क्वेश्चन नंबर आ जाता है छह, इसे पढ़िए, इसको करिए। सभी लोग जितने भी बच्चे देख रहे हैं क्लास को ना लाइक शेयर कर लीजिएगा, सभी लोग क्लास को लाइक करते रहिएगा। अगर चीज़ें समझ में आ रही है, पसंद आ रही है, क्वेश्चंस आप कर पा रहे हैं, कोई भी डाउट किसी भी तरह का होगा तो बाद में क्लास में कमेंट ऑफ, जब ऑफलाइन कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, क्लास के अंदर। और साथ में आप ना इस क्लास को जरूर शेयर करके जाइए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है किसी बच्चों को नहीं पता होता है कि यूपीएसआई के कहीं क्वेश्चन चल रहे हैं क्या। UPSI 2017 के क्वेश्चन बहुत ही शानदार थे, किसी के पास तो सॉल्यूशन भी नहीं है, किसी के पास में क्वेश्चंस भी नहीं है, ठीक है। तो जल्दी से इस क्वेश्चन को देखते हैं। I hope आपने कर लिया होगा। देखिए क्वेश्चन कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। 120 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही एक ट्रेन ए उसी दिशा में जा रही ट्रेन बी को दो मिनट में पार करती है। भाई एक ट्रेन जा रही है, ठीक है, एक पहले से चल रही है, इसको पार करेगी ये, तो ये खुद की लंबाई भी पार करेगी और उसकी लंबाई भी पार करेगी, तो ये टोटल लंबाई देखिए कितनी हो जाएगी, 100 मीटर और 200 मीटर। मतलब अगर मैं इसको कह दूं ट्रेन की गति, ट्रेन की लंबाई 100 मीटर है और उसकी 200, तो टोटल कितनी हो गई 300 मीटर। मतलब 300 मीटर की लंबाई जो उसने पार की है दो मिनट में की है। मिनट को सेकंड में बदल लीजिए, 60 से गुना हो जाएगी, और इसे घंटे में बदलेंगे किलोमीटर प्रति घंटा में तो अठारह बटे पाँच, इस तरीके से कर सकते हैं। तो आपकी ना स्पीड आ जाएगी, चालों का अंतर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है भाई? 300 मीटर की लंबाई है, दो मिनट में पार कर रहे हो तो चाल हो गई ना। पहले मिनट को सेकंड में बदल लिया और फिर अठारह बटे पांच से गुना कर दिया, है ना। वो हजार से भाग देना और साठ से ऊपर मल्टीप्लाई करना, इतना चक्कर में नहीं पड़ा मैं, ठीक है। तो अब देखिए ये जो आया ना आपका, ये वाली वैल्यू कितने बच्चे समझ पा रहे हैं, ये आपका हो जाएगा सापेक्ष चाल, ठीक है, रिलेटिव स्पीड। अब आप इसको यहाँ से आप देख सकते हैं कितना आएगा। फिलहाल मैं क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ। यहाँ पे आपको ट्रेन बी की गति पूछी है, बस ये आपको निकालना है। क्वेश्चन बताइए सोल्व करके कितना आएगा, ठीक है। ए की चाल भी दे रखी है और बी की चाल पूछना चाहता है। तो ये क्या आया है, ये आया है आपका 120 माइनस ट्रेन बी की चाल है, मान लेते हैं एस बी, और ये बराबर में आपको ये दिया गया। क्वेश्चन सोल्व करके बताइए जल्दी से कितना आएगा। देखिए 60 से भाग दीजिए 50 आ जाएगा, है ना, तो सॉरी 5 आ जाएगा, 5 ही आएगा ना, हाँ 5 ही आएगा। 60 से इसको भाग देंगे तो 5 आ गया, और 5 की गुना अठारह से करेंगे, ये 18 है ना, तो 90 हो जाएगा। मैं इसको 90 लिख दे रहा हूँ। अब ये 90 हो गया और 90 और ये हो जाएगा पांच दूनी दस, दस से नब्बे को भाग देंगे नौ, और एक सौ बीस से नौ घटाएंगे एक सौ ग्यारह आएगा, ठीक है, एक सौ ग्यारह आ रहा है आई थिंक। बाकी मैं आपको निंजा स्टाइल में दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए, यही मैंने आपको बताया। ये 300 मीटर हो गया, दो मिनट को सेकंड में बदलेंगे साठ से गुना हो गया, अठारह बटे पांच हो गया। अब इसे काटा पीटी करेंगे तो इधर नौ आ जाएगा, ठीक है, ये कितना आ गया नौ। अब ये नौ जो आया ना, ये 120 में से घटेगा तो कितना होगा स्पीड, 111 किलोमीटर प्रति घंटा। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, मैंने बीच में क्वेश्चन छोड़ दिया हूँ, क्वेश्चन बीच में इसलिए छोड़ रहा हूँ, चलिए खैर आपको करा देता हूँ यार। ये ना दो क्वेश्चन ले लिए गए थे, क्वेश्चन नंबर सात है और अगले वाला भी क्वेश्चन नंबर सात है, और ये कुछ क्वेश्चन था नहीं, चलिए खैर आप कर लीजिए। इसका सॉल्यूशन मैं नहीं दिया हूँ, यहीं पे समझ लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा किसी बच्चे को लेना हो, क्योंकि मैं इसे पीडीएफ में से हटवाने वाला हूँ, ये गलती से डल गया, ठीक है। चलिए खैर मैं इसे सोल्व कर देता हूँ। आप कहेंगे सर बीच में क्वेश्चन छोड़ दिया, कोई बात नहीं। यदि रणवीर किसी कार्य को छह दिन में पूरा करता है और राजा रणवीर से पचास प्रतिशत अधिक कुशल है, भाई राजा रणवीर से, रणवीर से कितना कुशल है, पचास प्रतिशत। पचास प्रतिशत की फ्रैक्शन तो सभी लोग जानते हैं कितना होता है, एक बटा दो होता है, यस और नो। तो दो से एक ज्यादा कितना है, तीन। तो रणवीर की क्षमता अगर दो है तो इसकी तीन है। और आप मुझे बताइए रणवीर इस कार्य को कितने दिन में करता है, छह दिन में। तो कार्य कितना हो जाएगा अगर ये दो की क्षमता से छह दिन में करता है, तो बारह टोटल कार्य हो गया, और बारह को तीन से भाग दे दीजिए तो इस क्वेश्चन का आंसर जो आएगा ना वो चार दिन आ जाएगा। सभी को क्लियर है भाई? राजा कितने दिन में करेगा, आपको पता चल गया जो आपका रणवीर है वो उसे छह दिन में करता है और उसकी क्षमता है दो, तो टोटल वर्क कितना हो गया बारह। बारह को करना है तीन की क्षमता से, तो कितने दिन लगे, फोर डेज। इस क्वेश्चन का आंसर होगा फोर डेज। इसलिए मैंने लिया नहीं था, खत्म सा है। वैसे इसी शिफ्ट का क्वेश्चन है ये, इसका सॉल्यूशन दरअसल गलत ऐड हो गया और मैंने इसलिए छोड़ दिया। सॉल्यूशन मैं दिखाऊंगा नहीं क्योंकि वो क्वेश्चन का सॉल्यूशन इस वाले का ऐड कर दिया उसने गलती से, बहुत ही मिस्टेक करी है। कोई बात नहीं, इसको पीडीएफ में ठीक करा दूंगा। खैर इस क्वेश्चन को देखिए आप, अभी क्वेश्चन पढ़े भाई। आठ सौ रुपये को अनिल, सुनील और जय में इस तरीके से विभाजित किया जाए कि अनिल के हिस्से में सुनील से चार गुना और सुनील के हिस्से में जय से तीन गुना आता है, तो जय का हिस्सा बताइए क्या होगा। चलिए जल्दी से बताइए। देखिए मैं इस क्वेश्चन को ऐसे करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। अनिल, सुनील, जय, मैं ए एस लिख लेता हूं। अनिल और सुनील के बीच में जो अनुपात होगा वो ए एस हो जाएगा। ये देखिएगा, अनिल के हिस्से में सुनील से चार गुना, मतलब अनिल जो होगा ना वो सुनील का चार गुना होगा, तो ए की वैल्यू चार और एस की वैल्यू एक, तो मैं लिख देता हूँ चार अनुपात एक। अब आगे देखिए, सुनील के हिस्से में जय से तीन गुना, यानी कि जो सुनील है ना वो जय का तीन गुना है, थ्री जे, तो एस की वैल्यू तीन और जे के पीस के पीछे कुछ नहीं है तो एक तो होगा, तो एस की वैल्यू तीन हो गया और जे की वैल्यू एक हो गया, तो सुनील और जय आ गया। अब ए एस जे अनुपात बताइए कितना होगा। ए एस जे अनुपात हो जाएगा आपका, देखिए सीधे मल्टीप्लाई करिए पहले तो, सीधे मल्टीप्लाई, चार तीय बारह, फिर आप ऐसे आइए नीचे उतार जाइए, एक गुणा तीन करेंगे तो तीन, और फिर आप सीधे मल्टीप्लाई करिए तो एक। ये हो गया आपका सभी का अनुपात। ए एस जे का जो अनुपात बनेगा वो बारह तीन एक बनेगा। अब टोटल कितना हुआ, हमारे हिसाब से सोलह और इनके हिसाब से कितना दिया गया है आठ सौ के बराबर। हमारे हिसाब से सोलह, इनके हिसाब से आठ सौ रुपये बांटने, तो कितना हुआ, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई पचास, है ना, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई पचास। तो किसके बारे में जानना चाहता है, जय के बारे में। जय की वैल्यू भी तो एक ही है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हुई पचास। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो जय को कितना मिला पचास रुपए। खत्म है, आगे चले। I hope सभी का आ गया होगा, क्लियर है। ये देख लीजिए सॉल्यूशन, और साथ में इसके ऊपर वाला भी सॉल्यूशन देख लीजिए। आपको दिखाओ कि इसने ये सॉल्यूशन यहाँ पे भी ऐड कर दिया है, तो ऊपर वाले क्वेश्चन का भी यही सॉल्यूशन, नीचे वाले का भी। इसलिए मैं आपको कह रहा था कि मैं दिखाऊंगा नहीं सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर आठ पे आ जाते हैं, ठीक है। ये देखिए प्रोबेबिलिटी का बहुत ही नमूना सा क्वेश्चन, मैं कहूंगा सबसे आसान क्वेश्चन रहेगा ये प्रोबेबिलिटी में। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर अगर किसी ने गलत दिया तो भाई साहब फिर आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा अभी। यहाँ देखिएगा, एक निष्पक्ष पासा फेंका जाता है, प्राप्त संख्या बिल्कुल सही वर्ग और सही घन है, इसकी प्रायिकता क्या है। देखिए एक बात बताइए, जब आपने एक बार ही पासा फेंका, आप डाइस खेलते हो, लूडो वगैरह तो खेलते होंगे, मान लीजिए आपने एक बार फेंका तो आपकी टोटल संभावनाएं कितनी हो सकती है, क्या क्या नंबर हो सकते हैं। तो आप कहेंगे जब लूडो को एक बार फेंका जाता है तो उसकी टोटल संभावनाएं होती है आने की छह।
भैया तो एक आएगा, जब आपने किसी पासे को फेंका, या तो उस पर एक नजर आएगा, या दो, या तीन, या चार, या पांच, या छह, ये छह ही तो आ सकते हैं। टोटल आउटकम्स कितने आएंगे? छह। और आप मुझे बताइए, ये कहता है कि एक बार ही फेंकना है और उसमें भी वो संख्या जो आएगी ना वो वर्ग भी होनी चाहिए, वही घन। तो आप मुझे बताइए एक से लेकर छह तक में ऐसी कौन सी संख्या है जो घन भी है और एक वर्ग भी है? आप कहेंगे सर एक ही है, मतलब उस पासे के ऊपर अगर एक नजर आया तो एक तो जो है ना, एक का वर्ग कर लीजिए तब भी एक ही रहता है, एक का घन कर लीजिए तब भी एक ही रहता है। तो एक ही संभावना है और कुल संभावनाओं में से छह में से, तो एक बटा छह इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही क्लियर हुआ। भाई देखिए जिसको भी प्रोबेबिलिटी नहीं आती है, पर मैं इस तरीके से समझाता हूं, I think आपको वो भी चीज समझ में आ जाए जो चीज आपको नहीं आती है। ठीक है, समझने वाला चाहिए भाई। देखिए मैं पूरी मेहनत करता हूं आपके साथ में। इस क्वेश्चन को देखिएगा, इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, ये कैसे बच्चे ने पागल ने हटा दिया, ये UPSI 2017 का क्वेश्चन है, मैं ऐसे कैसे छोड़ दूंगा इसको, रुक जाओ, मेरे को तो आती है पीडीएफ में करेक्शन करनी, अभी रुक जाओ, इसका मैं बनाता हूँ हिसाब। ये लीजिए, अभी लिखा जाएगा UPSI 2017। इसी से प्यार है मुझे दो स्टार से यार, कैसी बात करते हो। UPSI 2017 कैसे छोड़ देगा, मैं तो ना छोड़ पाऊँ। ये लीजिए, तैयार हो गई मेरी पीडीएफ। ठीक है, चलिए लो, चलो बताओ। ठीक है, अच्छा है, चलिए बहुत बढ़िया। क्वेश्चन कैसे करेंगे, क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तीन व्यक्ति अजय, बाला और चरण चिड़ियाघर में इस तरीके से चल रहे हैं कि जब अजय पांच कदम चलता है तो बाला छह कदम चलता है और चरण सात कदम चलता है, लेकिन अजय के छह कदम बाला के सात कदमों के बराबर है और चरण के आठ कदमों के बराबर है, तो उनकी गतियों का अनुपात क्या होगा, ये आपसे जानना चाहता है। देखिए एक बात बताइए, टाइम तो सेम है, जब जब वे चल रहे हैं तो सब तो एक साथ ही चल रहे हैं ना, टाइम अलग तो नहीं है कि भाई ऐसे एक आदमी तो पहले ही चल चुका दूसरा उसके बाद चला, टाइम सेम है। टाइम सेम है तो आपका जो स्पीड होगा ना वो डिस्टेंस के टर्म में हो जाएगा, सीधी सी बात है। कॉन्सेप्ट भी समझना जरूरी है। तो मैं कहूंगा भाई हम ये देख लेते हैं इन्होंने दूरी कितनी चली है, वो इसी अनुपात में स्पीड हो जाएगी। तो आप देखिएगा अजय कितना चल रहा है, अजय पांच कदम और ये छह कदम और ये सात कदम। सबसे पहले इनके अजय की बात कर लेता हूं मैं, अजय, और इसके बाद में आ जाएगा आपका बाला, उसके बाद में आ जाएगा चरण। अब मुझे बताइए कदम की अगर मैं बात करूं तो अजय कितने कदम चला है भैया, पांच। उतने ही टाइम में बाला कितने कदम चला, छह। उतने ही समय में उतने ही टाइम में कितना चला चरण, सात। लेकिन एक चीज देखिएगा, अजय के जो छह कदम है अजय के, वो बाला के सात कदमों के बराबर है और चरण के आठ कदमों के बराबर है। अगर मैं अजय की बात पूछूं, अजय का बताइए, अजय, बाला और चरण दूरी कितनी तय की होगी, डिस्टेंस बताइए, हर कदम में कितनी दूरी डिस्टेंस तय कर रहे हैं। तो मैं कहूंगा अजय जितने समय में ये देखिएगा, इनका एलसीएम लेना है तो इनका एलसीएम कैसे ले सकते हैं, छः सात आठ का एलसीएम बताइए कितना होगा। सबसे पहले तो चौबीस सत्ते एक सौ अड़सठ है ना, चौबीस सत्ते एक सौ अड़सठ, वन सिक्सटी एट हो जाएगा क्या, चौबीस सत्ते एक सौ अड़सठ, बिल्कुल। तो छह से एक सौ अड़सठ को भाग दीजिए, कितना आ रहा है, छह दूनी बारह, चार छह आठ अड़तालीस, अट्ठाईस आ रहा है। मतलब इसने अट्ठाईस दूरी तय की है जितने समय में, बी ने कितनी दूरी तय की है, सात से भाग दीजिए, सात दूनी चौदह, सात चौके अट्ठाईस, बी ने चौबीस भाग दूरी तय की है। और सी ने कितनी तय की है, आठ से एक सौ अड़सठ को भाग दीजिए तो इसने इक्कीस दूरी तय की है। तो ये आपको पता चल गया कि भाई जैसे कि ए ने पांच कदम चले थे, बी ने छह कदम चले थे, सी ने सात कदम चले थे, ये आपको यहाँ पे पता था। अब हमने ये भी देखना है कि हर कदम में कौन सा कितनी दूरी तय करता है। तो एक कदम के हिसाब से मैं देखूं तो ये इतनी दूरी तय करता है, ये इतनी और ये इतनी, तो अट्ठाईस, चौबीस और इक्कीस, ठीक है भाई, अट्ठाईस, चौबीस और इक्कीस, ये आपकी डिस्टेंस हो गई। तो अब निकालेंगे तो यहाँ से अट्ठाईस की गुना पाँच से करेंगे तो एक सौ चालीस हो गया है ना, और छब्बीस की गुना चौबीस से, छह की गुना चौबीस से करेंगे एक सौ चवालीस हो गया, और इक्कीस की गुना सात से करेंगे एक सौ सैंतालीस हो गया। कहाँ है क्वेश्चन का आंसर, ये रहा। आप पहले से देख लीजिए कहीं एक सौ चालीस आ रहा है क्या, मैं यहीं तक ही छोड़ देता, एग्जाम में होता तो एक सौ चालीस पे आता और मैं ऑप्शन चेक करता कहाँ है, तो यही है, तो क्वेश्चन खत्म है। बात सभी को क्लियर है। हर कदम एक कदम, ये पांच कदम चला है, हर कदम में इतनी दूरी, तो पांच कदमों में कितनी दूरी, और दूरी ही स्पीड रहेगी क्योंकि टाइम सेम है। क्लियर है ना सभी को, कॉन्सेप्ट भी और चीजें भी। मैं चलता हूँ क्वेश्चन नंबर दस की ओर, ये देख लीजिए। चलिए अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर दस को, इसको मुझे बताइए आप इसे कैसे करेंगे। देखिए आपको मैंने गरीबों वाला तरीका दिया है, मैंने गरीबों वाला तरीका क्या दिया है भाई, जैसे कि आपसे जानना क्या चाहता है, जीरो दशमलव सात पांच से तो बड़ी हो और जीरो दशमलव आठ तीन तीन से छोटी हो, ऐसी कौन सी संख्या होगी, तो वो ऑप्शन में दी गई है भाई। तो मैं क्या करूंगा, सारी जगह इसे दस से गुना कर लो। अगर मैं इसे दस से गुना कर लेता तो ये साढ़े सात हो जाता, अगर मैं इसे ऊपर वाले को दस साढ़े दस से गुना करता तो आठ दशमलव तीन हो जाता। और ऑप्शन में भी ना सारी जगह जीरो लगा दो, मतलब कहने का मतलब है कि जीरो लगाने का मतलब है कि दस से गुना कर दो। देखिए दस से नब्बे को भाग देंगे तो नौ आएगा, पहला ऑप्शन तो हो नहीं सकता क्योंकि ये तो आठ पॉइंट तीन तीन से भी ज्यादा आ रहा है। तीन से बीस को भाग देंगे तो छह आएगा, ये भी नहीं हो सकता। दो से दस को भाग देंगे तो ये पांच आएगा, और पांच से चालीस को भाग देंगे तो आठ आएगा। केवल और केवल ऐसा ऑप्शन डी ही है जो इनके बीच में आ रहा है। और ये गरीबों वाला तरीका मैं कहता हूँ, किसी भी तरह का क्वेश्चन आ जाए, किसी भी तरह का हो सकता है बा, बाकी किसी भी क्वेश्चन में आप तरीके चेंज करने लगो, जैसे कि मैं इस क्वेश्चन की बात करता तो आप इसे बताइए कैसे करते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ना क्रॉस मल्टीप्लाई से कंपेयर कराने लगते हैं, जो कि मैं कहता हूँ हर चीज की लिमिटेशन है, लेकिन इस तरीके की कोई लिमिट नहीं है, ये हर एक जगह लगेगा, गरीबों वाला तरीका है, ठीक है। चलिए खैर क्वेश्चन नंबर मैं आपके लिए ग्यारह लगाता हूँ, आपकी कॉल है, आपके हिसाब से चलना चाहिए आपको। ये क्वेश्चन नंबर आता है ग्यारह। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर में कमी नहीं होनी चाहिए, सभी लोग क्लास को, और चीजें समझ आ रही है तो वो बताते रहे सर क्लियर है, क्लियर है, और आगे बढ़े। ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। क्वेश्चन इतना अच्छा है कि आपने शायद इस तरह का क्वेश्चन पहले कभी किया नहीं होगा। और देखिए इस तरीके के क्वेश्चन UPSI 2017 में आते हैं, तो जिसको ये क्वेश्चन पहले नहीं किया तो छोड़ ही दीजिएगा, स्किप ही कर दीजिएगा, एग्जाम में टाइम बिल्कुल भी नहीं लेना है, जैसे कि मैं बता ही रहा हूँ। ये क्वेश्चन देखिए, 812 किलोग्राम प्रति घन मीटर घनत्व का तेल 4 किलोग्राम प्रति घंटा की दर से जलता, ठीक है। एक 20 सेंटीमीटर आधार त्रिज्या की बेलनाकार टंकी में आरंभ में 1300 किलोग्राम तेल है, ठीक है, कितना है, तेरह सौ किलो, तेरह सौ किलोग्राम तेल है। छह घंटे तेल जलने के बाद बचा हुआ तेल टंकी में कितनी ऊंचाई तक होगा, ये क्वेश्चन है। कैसे करें, आपको कोई आइडिया आता है मतलब किस तरीके से करना चाहिए आपको? अच्छा दिक्कत क्या है आपको क्वेश्चन निकालने में, दिक्कत क्या है ये सोचा करें। मुझे पूछा क्या गया है, ऊंचाई। ऊंचाई कब आएगी निकल के, जब कोई फॉर्मूला ऐसा बने जहां ऊंचाई की कहीं जिक्र हो रहा हो, कहीं कुछ ऐसा हो। हाँ मुझे पता है कि आपकी बेलनाकार टंकी है, और बेलनाकार टंकी होगी तो वॉल्यूम होगा, और वॉल्यूम क्या होता है बेलनाकार टंकी का, पाई आर स्क्वायर एच होता है। लेकिन ये वॉल्यूम कहाँ है, ये वॉल्यूम कहाँ से आएगा? दिक्कत यहाँ पे है कि हमें रेडियस भी पता है, पाई की वैल्यू भी हमें पता है, बाईस बटे सात रख लेंगे, हाइट हमें निकालनी है, तो दिक्कत यहाँ आ रही है कि ये वॉल्यूम कहाँ से लाऊं मैं। मैंने कहा दिक्कत की कोई बात नहीं, मैं हूं यहाँ पे, बस इतना आपने सोच लिया, ये तो आपकी बस यही है जो भी है, इसी को तो सोचना था। आप याद रखिए रो बराबर एम बाई we. अब सर आप ये क्या बता दिए हो नई चीज, देखिए समझिएगा, जिसने फिजिक्स पढ़ी है वो समझता है, जिसने नहीं पढ़ी है वो समझ लीजिएगा। रो होती है आपकी डेंसिटी, जिसे हिंदी में बोलते हैं घनत्व। एम होता है मास, मास तो सभी लोग जानते हैं, द्रव्यमान। वी है वॉल्यूम। अच्छा डेंसिटी आपको पता है, है ना, और मास आपको पता है, मास क्या मतलब कितने किलोग्राम, 1300 किलोग्राम है। और ये क्या चीज दी गई है, इनका क्या यूज है, इनका यूज कर लेंगे तो वॉल्यूम यहां से निकल जाएगा। कुल मिला के हमें वॉल्यूम अभी निकाल के लेके आना है। तो देखिए डेंसिटी 812 है, आप मुझे बताइए आपके पास 1300 किलोग्राम तेल है और चार किलोमीटर, चार किलोग्राम प्रति घंटा की दर से आपका तेल जल रहा है, कितनी देर तक जला, छह घंटे तक, तो कितना तेल जल चुका होगा, 24 किलोग्राम। भाई छह गुना चार करेंगे तो 24 किलोग्राम तेल जल चुका है, कितने में से, 1300 में से। तो 1300 में से 24 किलोग्राम पहले कम कर दीजिए तो कितना बचेगा, 1276। ये सारी चीजें कैलकुलेशन आप इतने दिमाग में ही करते रहना, किया करो ये, ठीक है, ये जरूरी भी है।
अब देखिए मुझे वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, जो भी आपका मास है, मास कितना है 1276 आ गया है ना। अभी हमने देखा कि 1300 किलोग्राम था, जिसमें से 4 किलोग्राम प्रति घंटे की दर से 6 घंटे तक कोई आपका तेल जल रहा है तो वो 24 किलोग्राम जल चुका होगा, तो बचा इतना। और डेंसिटी कितनी है 812, इससे भाग दीजिए और मुझे वॉल्यूम बताइए कितना आ रहा है। 4 से लपेट दो इसको जल्दी से, 4 से काटो तो वॉल्यूम आ जाएगा चार तीन बारह, चार एकम चार और चार नौ में छत्तीस, नीचे आएगा चार दूनी आठ और चार तीन बारह, दो सौ तीन। तो ये आपका वॉल्यूम हो गया। इस वॉल्यूम को आप क्या करिए, किसके बराबर रख दीजिए, पाई आर स्क्वायर एच के, बस क्वेश्चन सोल्व है। तो रेडियस आपके पास है 20, ठीक है, और बस क्वेश्चन सोल्व करके मुझे बताइए जल्दी से कितना आंसर आ रहा है, ठीक है। मैं निंजा स्टाइल में आपको नीचे दिखा देता हूँ ये सारी कैलकुलेशन, ये सारी चीज़ें। देखिए मैंने जो जो आपको बोला है ना, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे अच्छे से लिखी हुई है। ये, ये दो तीन सौ उन्नीस बटे दो सौ तीन आ गया, ठीक है, ये सब चीज़ें। बात आ जाती है यहाँ वाली कैलकुलेशन की। मैंने कहा तीन सौ उन्नीस बटे दो सौ तीन को पाई आर स्क्वायर एच के बराबर रखिए। पाई की वैल्यू कितनी होती है, ये होती है बाईस बटे सात, तो इधर मल्टीप्लाई होगा तो ये सात बटे बाईस हो जाएगा। रेडियस क्या है बीस, बीस का स्क्वायर यानी कि बीस के स्क्वायर से भाग दे दीजिए। तो इस क्वेश्चन को जैसे ही आप सोल्व करेंगे, आपकी कैलकुलेशन आपके हिसाब से है, देख लीजिए आप इसको, 1250 आनी चाहिए आपका मान, ठीक है। जब इसे सोल्व करेंगे ना, अब तो सारी चीजें दी गई है, 1250 जितने बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं तो बिल्कुल सही है। बस याद क्या रखना है, याद बस सिर्फ आपको ये रखना है जो पहला रिलेशन है, यही इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन में। मैं चलता हूँ अगले क्वेश्चन की ओर। आई होप आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन काफी अच्छा था, वैसे अलग सा था कुछ। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए आप, ये भी बहुत बढ़िया सवाल है, ये भी काफी अच्छा सवाल है, इसको देखिए भाई, मैं पढ़ देता हूं। नदी के किनारे एक सड़क है, राजू ने बिंदु एक्स से दौड़ना शुरू किया, वह उसी सड़क पर बिंदु वाई पर स्थित मंदिर में गया, फिर बिंदु एक्स पर वापिस आ गया, ठीक है। देखिए एक्स से गया और वाई पर पहुंचा और फिर वापस एक्स पर आ गया, ठीक है। और उसकी चाल कितनी थी, 15 किलोमीटर प्रति घंटा थी, साइकिल से वो जा रहा था। चलिए ये तो बात सही है, लेकिन उसका मित्र क्या करता है, ये तो 15 की चाल से गया आ गया, पंद्रह, 15 की चाल से, ठीक है। जबकि उसका मित्र क्या करता है, उसका मित्र ये करता है, वो जो मित्र है ना उसका, उसका मित्र कुमार एक्स से वाई और वाई से एक्स नाव से जाता है उसी पॉइंट तक। 12 की चाल से उसकी नाव चल रही है और नदी बह रही है 8 की चाल से। तो राजू और कुमार की औसत गति में क्या अंतर होगा ये बताइए, बताइए भाई कैसे निकालेंगे, आपको क्या लगता है बताइए, सोचिए, करने की कोशिश करिए, फिर मैं आपको बताता हूँ कुछ तरीका इसका, जल्दी सोचिए।
सोचिए, जल्दी से बताइए, आता है कुछ आइडिया, कुछ भी, कुछ भी जो दिमाग में आ रहा हो। देखिए मैं बताता हूँ भाई, आप मुझे एक चीज बताना, अ, नदी में, नदी के साथ साथ जब हम जाएंगे उसे मैं डाउन स्पीड मान लेता हूँ, और जब नदी के विपरीत आऊंगा तो मैं अप अप स्पीड मान लेता हूँ। मैं ये बात कर रहा हूँ उसके मित्र की। आप मुझे बताइए, आपकी चाल है बारह और नदी बह रही है आठ के से, तो बारह में आठ जोड़ेंगे बीस। ये बीस कब होगा? जब आप नदी के साथ साथ जा रहे हैं। और बारह में से आठ घटाइए तो कितना आएगा? चार। तो ये चार कब होगा भाई? जब आप नदी के विपरीत दिशा में आ रहे हैं। तो मैं स्पीड की बात कर लेता हूं, तो आपका जो अनुपात हुआ वो बीस और चार का हुआ। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मुझे टाइम का अनुपात बताइए, टाइम क्या हो जाएगा? दूरी सेम है, जितनी गए थे इतनी आ गई, तो अनुपात हो जाएगा एक अनुपात पांच। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत यहां तक का नहीं होनी चाहिए। मुझे बताइए टोटल समय कितना लगा? आप जब गए थे एक्स से वाई तक तो एक, और वापिस आए तो पांच, टोटल छह घंटे लगे। और कुल दूरी कितनी होगी? अब मुझे कुल दूरी बता दीजिए, कुल दूरी आपने कितनी चली बताइए। दूरी कैसे निकालेंगे? चार गुना समय, यानी कि बीस गुना एक कर लो या चार गुना पांच कर लो। तो एक साइड की डिस्टेंस है बीस, तो फिर वापिस भी तो बीस आए हैं, तो गुना दो कर लीजिए चालीस। और चालीस किलोमीटर की दूरी कितने घंटे में तय की? छह। तो आप मुझे बताइए एवरेज स्पीड कितनी आ गई? तो चालीस को छह से भाग देंगे, या मैं कहूँ दो, बीस बटे तीन कितना होता है? छह दशमलव तीन छह अठारह, तीन छह अठारह, तीन छह अठारह, छह दशमलव छह सात होती है, छह दशमलव छह सात। तो अगर मैं पूछता उसके दोस्त की स्पीड बताइए, औसत चाल क्या है, तो आप मुझे बता देते कि सर छह दशमलव छह सात उसकी औसत चाल है। अच्छा, पहले वाले भाई साहब की कितनी है? पंद्रह, और इसकी कितनी आई? छह दशमलव छह सात। भाई पहले वाले की पंद्रह ही रहेगी, क्योंकि वो साइकिल से पंद्रह ही जा रहा है, पंद्रह ही आ रहा है, कुछ कम ज्यादा तो स्पीड उसने करी नहीं ना। तो इसका अंतर आपसे पूछा गया था, तो कितना आ जाएगा? आठ दशमलव तीन तीन आ रहा है क्या? बताइए। पंद्रह में से छह दशमलव छह सात घटा दीजिए, बस यही इस क्वेश्चन का आंसर है, आठ दशमलव तीन तीन। दिक्कत बस उसके दोस्त के साथ थी, उसकी दोस्त की एवरेज स्पीड आपको निकालनी थी और बाकी क्वेश्चन खत्म है। मैंने ये सारी चीजें आपको यहाँ पे लिटरली समझाई हुई है लिख के एकदम अच्छे से। ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन।
देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, इसको पढ़ेंगे अगर आप ध्यान से। अक्षय ने सभी शर्टें अंकित मूल्य पर पांच परसेंट छूट देने के बाद दो सौ पिचासी रुपए के हिसाब से बेची। यदि उसने छूट न दी होती तो वह अपने लागत मूल्य पर बीस प्रतिशत का लाभ कमा रहा होता, कमा चुका होता। प्रत्येक शर्ट का लागत मूल्य क्या है ये आपसे जानना चाहता है। करे भाई, देखिए मैं बता देता हूँ क्वेश्चन कितना आसान है। भाई आप मुझे बताइए आपका अंकित मूल्य कितना होगा जिस पे आप छूट दे रहे हो, सौ होगा। अगर आपने इस पे पांच की छूट दी, इस पे पांच की छूट दीजिए तो कितने की बेचोगे, नाइन्टी फाइव की, है कि नहीं? पांच परसेंट की छूट, तो नाइन्टी फाइव नेट की वैल्यू किसके बराबर है, दो सौ पिचासी रुपए के बराबर है। कितना गुना हो गया ये, तीन गुना हो गया होगा आई थिंक, है ना, तीन गुना। अगर मैं छूट ना देता तो कितने की बेचता चीजें, सौ की बेच देता कि नहीं भाई? अगर छूट ना देता, अभी तो छूट दी तो पिचानवे की होगी, अगर छूट ना देता तो सौ की, तो सौ गुना तीन, तीन सौ, यानी कि जो आपका अंकित मूल्य है वो तीन सौ है। और अब इस पे आप छूट नहीं दे रहे हो, यानी कि ये आपका विक्रय मूल्य भी हो गया, यही अंकित मूल्य है और यही विक्रय मूल्य भी है। और जब आपने इस पे बेचा तो आपको कितने का लाभ हुआ था, बीस परसेंट का। तो बीस परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है, एक बटे पांच कह दीजिए या दो बटे दस कह लीजिए। मैं दस पे काम करता हूं तो मैं आपको यहीं से दस पे बता देता हूं, यानी कि दस की चीजें आपने बारह पे बेच दी, तो बारह यूनिट का मतलब इतना, तो दस यूनिट का मतलब कितना, ये आपसे जानना चाहता है। तो ये होगा ढाई गुना, तो ढाई का, ओ, सॉरी ये हो जाएगा पच्चीस गुना, तो पच्चीस का दस गुना बता दीजिए कितना हुआ, पच्चीस का दस गुना ढाई सौ, बाय बारह से तीन सौ को भाग दीजिए ना, तो कितना आ रहा है पच्चीस, तो पच्चीस की गुना दस से कर दीजिए तो ढाई सौ इस क्वेश्चन का आंसर है। कितना आसान सवाल था, खत्म सता मिट्टी डालनी है बस। ये देख लीजिए, अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आ जाता है फोर्टीन। ये बताइए, देखिए क्वेश्चन पढ़ लेते एक बार। सीवा ने साधारण ब्याज पर उतने ही वर्षों के लिए छत्तीस सौ रुपये का ऋण लिया जितनी ब्याज की दर है, यानी कि रेट और टाइम दोनों के दोनों बराबर है। पूछना क्या चाह रहा है, यदि ऋणावधि पूरी होने पर उसने बतौर ब्याज बारह सौ छियानवे रुपये का भुगतान किया तो बताइए ब्याज की दर कितनी थी। भाई क्वेश्चन खत्म ही है। मैं कहूंगा कि देखिए चलो आपको ज्यादा कुछ नहीं आता है तो आप इतना तो लगा सकते हैं, एस आई बराबर P R T by hundred, आप इससे कर लीजिएगा, क्वेश्चन आसान है। एस आई की वैल्यू कितनी है, बारह सौ छियानवे, मूलधन आपको निकालना है, वो पता नहीं है आपको, मूलधन तो पता है ना, सॉरी माफ करिए, मूलधन तो आपको पता है ना, मूलधन तो आपको पता है छत्तीस सौ है। ये क्या लिख दिया, अब ये इसको हटाओ कैसे मैं, चलिए छत्तीस सौ हो गया, ठीक है, ये छत्तीस सौ हो गया। और दर और समय बराबर है तो ये आर स्क्वायर लिख दूं क्योंकि आपको दर समय दोनों बराबर दिया है, और बटे सौ, इसको इससे काटिए, छत्तीस से बारह सौ छियानवे को काटेंगे ना तो छत्तीस आएगा, क्योंकि बारह सौ छियानवे होता है छत्तीस का वर्ग। तो आर स्क्वायर बराबर किसके आ गया, छत्तीस के, तो आर कितनी आ गई, छह परसेंट। वर्गमूल कर दीजिए तो रेट कितनी हुई, बस इससे कर सकते हैं, खत्म है, मिट्टी डालो आगे बढ़ जाओ यार, खत्म सा सवाल है। क्वेश्चन नंबर आता है पंद्रह, ये देखिए क्वेश्चन में कहता है बी ए का एक तिहाई है, यानी कि बी और ए के बीच में अनुपात जो है ना वो तीन एक का है, है ना, एक तिहाई है। तो बताइए बी ए से कितने प्रतिशत कम है, कितना कम है, दो। किससे, अगर कम है तो ज्यादा से भाग दे दो, अगर कम आए तो ज्यादा से भाग, कम आए तो ज्यादा से भाग, और ज्यादा आए तो कम से भाग। तो दो बटे तीन कितना होता है, आपको पता है एक बटा तीन का मतलब होता है तैतीस सही या तैतीस दशमलव तीन तीन परसेंट, ठीक है। तो दो, दो बटे तीन क्या हो जाएगा, इसका डबल या इंटू हंड्रेड परसेंट कर लो, आपकी इच्छा है। तो दो बटे तीन का मतलब छियासठ दशमलव छह छह परसेंट, ठीक है। चलिए खैर अगला क्वेश्चन चलता हूँ, आई होप ये तो खत्म सही सवाल है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए आप, ये देखिए, ये अच्छा सा लग रहा है कुछ, सोचिए अच्छे से करिएगा बिल्कुल, मतलब टाइम ले लीजिए लेकिन गलती नहीं करनी है भाई साहब। स्कोर बताइएगा, क्वेश्चन इतने अच्छे भी नहीं है, ठीक है, एवरेज है। ये देखिए, एक व्यक्ति खुद अपनी कार चलाकर 80 किलोमीटर प्रति घंटा से जा रहा है, कुछ देर बाद कार खराब हो जाती है और उस व्यक्ति को अपने गंतव्य पर बस से जाना पड़ता है। बस की गति कार के मुकाबले तीन बटे चार है, जिसके कारण वह व्यक्ति 15 मिनट देरी से गंतव्य पर पहुंचता है। यदि कुल यात्रा 100 किलोमीटर की है तो उस व्यक्ति ने कितने समय कार चलाई होगी। इतना अच्छा सवाल है ना, इतना प्यारा सवाल है ना कि आप में से कई सारे बच्चे इसको गलती करेंगे। आप अपने कमेंट जरूर देखिएगा एक दूसरे के कि किस किस बच्चे ने इस क्वेश्चन का आंसर सही दिया था। अब मैं आपको तरीका बता देता हूँ क्वेश्चन को मैं कैसे करूंगा। आपने कर लिया होगा, सुनिए। अब मुझे बताइए कहाँ से शुरुआत करें इस क्वेश्चन को करने की। आपको इतना पता है कि कार जो है ना 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है और वो डेली जाती होगी 100 किलोमीटर की दूरी, है कि नहीं? वो हमेशा 100 किलोमीटर दूरी तो जाती है 80 की चाल से। तो मुझे बताइए समय कितना लगता होगा उसे, अगर मैं सामान्य समय की बात करूं, वो डेली जब जाती थी, आप कहेंगे सर 100 किलोमीटर की दूरी जाती है 80 की चाल से, तो 20 से काटिए पांच बटे चार घंटे लगते होंगे। किसी को कोई दिक्कत है? अब आपको कितना समय ज्यादा लग रहा है? 15 मिनट। तो 15 मिनट को भी बदल लीजिए भाई घंटे में, तो पंद्रह बटे साठ, तो ये कितना हुआ? एक बटे चार, एक बटे चार ही हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो कुल समय आज कितना लग रहा है, टोटल टाइम, टोटल टाइम आज कितना लग रहा है भाई? पहले अगर ये नॉर्मली जाता होगा तो पांच बटे चार घंटे, अब पंद्रह मिनट और फालतू, तो पांच बटे चार प्लस एक बटे चार यानी कि छह बटे चार, और छह बटे चार का मतलब आप सभी लोग जानते हैं डेढ़ घंटे के बराबर होगा, होगा कि नहीं? चार से भाग दे दीजिए। तो कहने का मतलब ये है कि आज आपको टोटल डेढ़ घंटा लगता है, और पहले आप अस्सी की चाल से जाते थे, और अब इसका तीन बटे चार निकालिए कि बस की चाल कितनी होगी। तो इसका तीन बटे चार निकालेंगे तो बस की चाल कितनी हो जाएगी, मैं बस की चाल यहाँ पे लिख देता हूँ। तो अस्सी का तीन बटे चार आप निकालेंगे तो आपका आएगी साठ किलोमीटर प्रति घंटा। आपकी किसकी चाल है? बस की। क्वेश्चन सोल्व। आपने इस तरह का क्वेश्चन पहले भी पढ़ा होगा कि एक व्यक्ति है जो अस्सी की चाल से कुछ दूरी तय करता है, साठ की चाल से कुछ दूरी तय करता है, और उसे कुल समय इतना लगता है, और तय की गई दूरी आपको पता हो तो क्वेश्चन का समय कैसे निकालते हैं। मैं कहूंगा कि क्वेश्चन में समय किसके बारे में जानना चाहता है? कार के। तो कार किस चाल से चल रही है? अस्सी। देखिए मैं बताता हूँ कि मैं इसे कैसे करता हूँ। मैं मान लेता हूँ अस्सी की चाल से वो टी समय तक गया, ठीक है भाई। अब वो साठ की चाल से कितने समय गया होगा आप ही मुझे बताइए भाई। अगर आपको पूरा डेढ़ घंटा लगा है तो डेढ़ घंटे में से इधर टी, तो डेढ़ घंटे में से टी घटा दीजिए, मतलब इतने समय तक आप साठ की चाल से गए, और टोटल दूरी किस कितनी तय की होगी? सौ किलोमीटर। अब तो सिंपल है, खत्म बना दीजिए। यहाँ के बाद में बच्चा एलिगेशन भी लगाने लगता है, लेकिन एलिगेशन से यही आसान है। अस्सी टी और साठ टी का अंतर हुआ बीस टी, और देखिए साठ गुना डेढ़, साठ गुना डेढ़ मतलब पंद्रह छिका नब्बे, सौ में से नब्बे घटाइए, और आपको पता है दस बटे बीस कितना होता है, दस बटे बीस का मतलब आधा घंटा, आधा घंटे का मतलब कितना हुआ, आधे घंटे का मतलब तीस मिनट हुई कि नहीं हुई? खत्म क्वेश्चन। मैं जल्दी से रिपीट कर देता हूँ एकदम, और इस क्वेश्चन का आंसर जितने भी बच्चे दे रहे हैं तीस मिनट तो सही है, और बाकी अपना एक दूसरे का आंसर चेक कर लीजिए। मैं फिर से बता देता हूं, मुझे क्वेश्चन का लिंक सिर्फ यहां से मिला कि वो अस्सी की चाल से जाता होगा और सौ किलोमीटर जाता होगा तो उसे पांच बटे चार घंटे लगते होंगे, लेकिन आज वो पंद्रह मिनट लेट है। इसका मतलब यही बनेगा कि आज उसे कुल समय कितना लगता होगा। तो पंद्रह बट्टे साठ से मैंने इसलिए भाग दिया क्योंकि घंटे में बदलेंगे, तो इन दोनों को जोड़ा तो मुझे पता चल गया कि टोटल समय आज जो लग रहा है ना वो डेढ़ घंटा लग रहा है। कितना लग रहा है? डेढ़ घंटा।
तो आपसे पूछना चाहता है कि वो कितने समय उसने ना कार चलाई होगी। अब तो मैं कैसे निकालूंगा भाई, 80 की चाल से मैं मान लेता हूँ टी समय तक चलाई और बाकी चाल उसकी 60 रही और वो पता नहीं कितने समय तक रही, मैं मान लेता हूँ डेढ़ घंटे में से टी घटा दीजिए और बराबर 100 किलोमीटर हमने दूरी, तो दूरी बराबर दूरी रखकर क्वेश्चन सोल्व कर दिया, खत्म है। आगे चले क्वेश्चन नंबर 17। अच्छा लगा हो और लगा हो कि क्वेश्चन का आंसर नहीं बन रहा था और अब बन गया तो भाई साहब लाइक शेयर में कमी नहीं होनी चाहिए आपकी। और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये पूरी पीडीएफ सॉल्यूशन के साथ आपको अभी डलवा रहा हूँ exampur ऑफिशियल ऐप पर, आपको फ्री कोर्स के अंदर मिल जाएगी। ये क्वेश्चन देखिए, X Y Z info solution में जून के महीने में हर मंगलवार और दूसरे सोमवार को अवकाश घोषित किया गया है। जून महीने का आरंभ यदि सोमवार से हो रहा है तो जून में कामकाजी दिन कितने होंगे? क्वेश्चन समझ आया? मतलब एक कंपनी है एक्स वाई जेड, ठीक है, उस कंपनी में क्या होता है, जून के महीने में हर मंगलवार की छुट्टी रहती है, हर मंगलवार क्या रहेगी, छुट्टी रहेगी, बट सोमवार दूसरे वाला। तो पहले मुझे बताइए जून में कितने दिन होते हैं? आप कहेंगे सर 30 दिन होते हैं। मैंने कहा सही है भाई। अच्छा दूसरे सोमवार की छुट्टी है, मतलब एक दिन की तो छुट्टी ये हो गई, और हर मंगलवार की छुट्टी है तो मंगलवार कितने आएंगे आप मुझे बताइए। अगर आपको पहली तारीख को सोमवार दे दिया जाए तो मंगलवार कितने आएंगे टोटल उस महीने में? तो देखिए 2 का भी मंगल रहेगा और 2 में 7 जोड़िए 9 का भी, फिर 9 में 7 जोड़िए 16 का भी, और 16 में 7 जोड़िए तो आपका पता चलेगा, मैं सही जोड़ रहा हूँ ना, 2 7 9, 9 7 16, 16 7 23, है ना, 23 में 7 जोड़िए तो 30, मतलब 5 आएंगे। कुल मिला के कितने आएंगे, 5। तो 5 दिन और छुट्टी, मतलब 30 में से 6 दिन तो छुट्टी है, तो 24 दिन काम किया होगा। ये इस क्वेश्चन का आंसर है। क्लियर है? तो देखिए 30 आना चाहिए आप सभी का, ये देख लीजिए, बहुत ही शानदार। क्वेश्चन नंबर आता है 18। ये देखिए, ये भी कैलेंडर का दो क्वेश्चन आए आज की शिफ्ट में। इस क्वेश्चन को देखिए, पढ़े एक बार पढ़ लेता हूं मैं। 15 अगस्त 2010 से 10 दिन के बाद सप्ताह का कौन सा दिन होगा? देखिए क्वेश्चन तो कितना आसान, लेकिन पूछने में लैंग्वेज सी थोड़ी सी चेंज करी, बच्चा सोचेगा क्या कि पहले 15 अगस्त 2010 का दिन निकाल लेता हूँ फिर 10 दिन जोड़ दूंगा। भाई साहब तुम कैसी बात करते हो, तुम पहले ही 15 अगस्त में 10 दिन जोड़ दो, यानी कि आपसे जो पूछना चाह रहा है वो सीधे सीधे ये भी कह सकता था कि 25 अगस्त और 2010 में कौन सा दिन है ये बताइए। तो आप ना भावनाओं को समझा करो उसकी। इसका मतलब ये नहीं कि पहले आप 15 अगस्त में जाएंगे 2010 दिन निकालेंगे, पहले 10 ही जोड़ लो तो 25 अगस्त 2010 दिन निकाल लीजिए कौन सा होगा। आपको कोड वगैरह सारी चीजें पता है तो निकाल दोगे, नहीं तो बात नहीं बनेगी। देखिए 25 अगस्त, तो पहले तो लिखिए डेट, कौन सी डेट है 25 अगस्त का कोड कितना होता है, देखिए जीरो तैंतीस छह सौ चौदह 625 035, ये कोड होता है आपका नॉन लीप ईयर का, ठीक है। और लीप ईयर में क्या करेंगे, पहले दो में से एक एक कम कर दीजिए, जीरो में से कम करेंगे छह हो जाएगा, तीन में से एक कम करेंगे दो, बाकी कोड सेम रहेगा। अच्छा अब मुझे बताइए अगस्त कौन सा महीना होगा, तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त। अगस्त हुआ आपका ये वाला, ठीक है। तो अगस्त का कोड कितना हुआ, दो। अब देखिए यहाँ पे ना 2010 है, तो जहां भी ये तीन तीसरे अंक पे जीरो आ जाए तो इसे पूरा लेना है, 110 लेना है। भाई आपके रीजनिंग वाले सर ने आपको समझाया होगा ये सारी चीजें आपको, अगर आपने नहीं देखी तो देख लीजिए। अब इस 110 को भाग दीजिए और मुझे भागफल बताइए कितना आएगा जब इसे चार से भाग देंगे, मतलब कितने लीप ईयर बनेंगे इसके अंदर। दरअसल ये भाग क्यों दे रहे हैं, हम ये देखना चाहते हैं कितने लीप ईयर बनेंगे। 110 को चार से भाग दीजिए तो ये सत्ताईस चौका एक सौ आठ, सत्ताईस आएगा, तो सत्ताईस और ऐड करिए और इसे सारे को सात से भाग दे दीजिए, ये टोटल दिन बन गए। अब बताइए शेषफल कितना बच रहा है। ऐसे ही कर रहे थे ना आप लोग, जितने बच्चे कर रहे हैं, पच्चीस दो सत्ताईस और सत्ताईस दूनी चौवन, चौवन को पहले सात से भाग लगा लीजिए, कितना शेषफल बचा, सात सते उनचास, सात अठी छप्पन, माइनस का दो शेषफल बचा लो क्या। लेकिन आप में से कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि माइनस दो को समझ नहीं पाएंगे, ये भी तो चक्कर पड़ता है ना। सात सते उनचास ही रख लो, पांच शेषफल बचेगा, है ना। चौवन था क्या, हाँ, सात सते उनचास, पांच शेषफल बचेगा। अब 110 को भाग दीजिए सात से, सात से 110 को भाग दें कितना बचेगा, सात एकम सात, चार, और ये हो जाएगा सात पंजे पैंतीस, फिर पांच बचेगा। और अब बचा दस, दस को सात से भाग लगा दो तो तीन से इस पर आ रहा है और तीन होता है बुधवार। नहीं तो आप एक काम करो, सारों को ऐड कर लो, ये हो जाएगा एक सौ चौंसठ, एक सौ चौंसठ को सात से भाग लगा लो, ठीक है। आप इतना नहीं समझ पा रहे तो सात दो नहीं चौदह, सात इक्कीस, तीन से इस पर बच रहे, आप ऐसे कर लीजिए, ठीक है, कोई बात नहीं, जैसे आपकी इच्छा। तो आएगा बुधवार। अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस आ जाता है। भाई साहब ये क्वेश्चन सोचिए आप कैसे कर सकते हैं, कितना अच्छा सा सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन आया, इसको कैसे करेंगे भाई। देखिए मैं इस पे एक तरीके से सोच पा रहा हूँ, वैसे तो कुछ आइडिया आ नहीं रहा है, पहले पर यही देख लेते हैं कि 10 और 13.1 को एक साथ जोड़ेंगे तो ये भी 23.1 होगा। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, 23.1 का स्क्वायर, कोई दिक्कत ना हो। देखिए आगे अगले वाले को देखें तो इसे मैं 48.6 का स्क्वायर लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत ना हो तो, और इससे आगे वाले को 39.8 का स्क्वायर, और बराबर में कितना है 1011 प्लस एक्स, इतना मैंने कर लिया। लेकिन अब भी आप देख पा रहे होंगे ये A square plus B square minus C square तो नज़र आ रहा है, लेकिन इससे कुछ बनता है कि नहीं बनता है A square plus B square minus C square से।
या फिर इसे अप्रोक्स में लेके चलूँ, भाई ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर कर लो, फोर्टी नाइन का कर लो, फोर्टी का कर लो। लेकिन इसके जो आंसर है ना वो इतने आसपास है कि अगर मैं इसको अप्रोक्स में डेटा को लेके चलूँगा तो क्वेश्चन का आंसर गलत हो सकता है। तो फिर मैं फंस गया, भाई कैसे करूँ, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था। अब मैं ऐसे क्वेश्चन पे जब भी फंस जाऊँ तो एक तरीका और होता है, या तो आप इसको सोल्व ही करना पड़ेगा भैया अब किसी भी तरीके से, या फिर आप डिजिटल सम का यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ से डिजिटल सम के साथ खेलना चाहूँगा सबसे पहले। तो देखिए अगर मैं डिजिटल सम देखूँ तो इनको अंकों को जोड़िए। डिजिटल सम का मतलब होता है डिजिट के मतलब अंकों का योग, जब तक एक सिंगल डिजिट नहीं मिल जाए। देखिए दो और तीन पाँच, पाँच में एक जोड़ेंगे छः, और छः का स्क्वायर कितना होता है छत्तीस, और छत्तीस में अंकों का योग कितना आ जाएगा नौ। कहने का मतलब यह है कि ये आपको नौ देगा, और ये आठ चार बारह छः अठारह, अठारह में अंकों का योग फिर से क्या हो जाएगा नौ, यानी कि ये भी आपको नौ देगा, कोई दिक्कत तो नहीं है अंकों का योग। और ये देखिए ये कितना आएगा, तीन और नौ बारह, बारह और आठ बीस, बीस में अंकों का योग करेंगे दो आ जाएगा, और दो का वर्ग करेंगे तो चार, ये आ गया माइनस के चार। अब इधर आइए, एक एक एक, ये कितना आएगा तीन और प्लस एक्स, ठीक है। तो नौ नौ अठारह, अठारह में से सात गए कितना बचेगा, अठारह में से सात गए कितना बचेगा आप मुझे बताइए, तो ग्यारह बचेगा, और ग्यारह के अंकों का योग फिर से क्या आ जाएगा दो। यानी कि अगर मैं देखूँ इस इतने से बड़े क्वेश्चन को मैं डिजिटल सम से दो लेके आ गया। अब मैं सीधे ऑप्शन में जाऊंगा और मैं देखूंगा कि कहाँ पे ऐसा है जो डिजिटल सम दो दे रहा है। तो देखिए पाँच और तीन आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह को डिजिटल सम करेंगे तो कितना आ गया दो। वैसे भी ग्यारह आ रहा था ना, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर पहली बात तो मुझे लग रहा है हो सकता है भाई साहब। अब ये देखिए तीन और एक चार और पाँच नौ, ये तो नहीं होता है। तीन और एक चार और तीन सात और पाँच बारह और तीन पंद्रह, ये भी नहीं होता। पाँच और तीन आठ और पाँच तेरह और तीन सोलह, ये भी नहीं होता। ये इस क्वेश्चन का आंसर है, खत्म है। डिजिटल सम से करिए, खत्म बना दीजिए इस तरह क्वेश्चन वाले को। मैं चलता हूँ अगले क्वेश्चन पे। डिजिटल सम इसका नहीं छोड़ता, बाकी तो इसमें फिर फंस जाएंगे और आपको पूरा क्वेश्चन सोल्व ही करना पड़ेगा। ये देखिएगा, ये क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, अट्ठाईस दशमलव सात पाँच रुपये प्रति किलोग्राम का एक मिश्रण है, का मिश्रण प्राप्त करना है और इसमें पच्चीस रुपये प्रति किलोग्राम और तीस रुपये प्रति किलोग्राम किस्म वाली सीमेंट किस अनुपात में मिलानी चाहिए। देखिए इस क्वेश्चन से मुझे एक क्वेश्चन याद आ गया, अभी परसों वाली क्लास की मैं बात करूंगा, उसमें क्वेश्चन जो दिया गया था ना उसका जो डेटा था मैं दरअसल आपको उसी टाइम पे बताना भी चाह रहा था, लेकिन वो दिमाग से निकल गई। मेरे को पहले पता था, एक स्टूडेंट से स्टूडेंट ने मेरे से पूछा भी था कि सर मतलब ये क्वेश्चन जो है ये कैसे होगा, तो मैंने उसको बताया था कि इस क्वेश्चन में ना दरअसल क्या है, जो परसों एक क्वेश्चन मैंने इसी तरीके का कराया है, आपको याद आ रहा होगा, तीन अनुपात एक उस क्वेश्चन का आंसर आ रहा था, उसके हिसाब से ऑप्शन में तो आंसर दिया गया था, अगर एग्जाम में आता आप उसे छोड़ नहीं सकते थे, क्वेश्चन का आंसर तो आपको लगाना पड़ता कि भाई तीन अनुपात एक है, लेकिन वो क्वेश्चन गलत था, उसमें डेटा गलत था। उसका डेटा गलत ये था कि आपका जो भी मिश्रण होगा उसकी वैल्यू जो है ना बीच में होनी चाहिए, मतलब इससे अगर मैं इसको मान लेता हूँ कम, इससे ज़्यादा इसकी होनी चाहिए और इससे ज़्यादा इसकी होनी चाहिए, ऐसा होना चाहिए डेटा। लेकिन उस क्वेश्चन में ना इसकी वैल्यू सबसे कम थी, जो बिल्कुल गलत है, लेकिन उसमें क्वेश्चन में आंसर आपको तीन अनुपात एक दिया गया था। मैंने इसको इस तरीके से बता जरूर दिया कि तीन अनुपात एक उस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। लेकिन एक बात याद रखिएगा, ऐसा बस ऑप्शन में दिया था इस वजह से हमें लगाना जरूर पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम में छोड़ना मत। अगर क्वेश्चन गलत भी है तो आपका आंसर इस तरीके से डेटा रखने पे आपकी गलती नहीं, क्योंकि आपकी प्रोसेस सही है करने की, हालाँकि क्वेश्चन का डेटा गलत दिया गया तो लेकिन आपने तरीका तो सही लगाया, उसके हिसाब से तीन एक आ रहा था। कल कोई एग्जाम में अगर मान लीजिए इस तरह कोई क्वेश्चन आए तो आप क्वेश्चन को करना उसी तरीके से और आंसर भी निकालना, अगर मैच कर जाए लगा के भी आना, छोड़ना मत, क्योंकि अगर क्वेश्चन हटाया गया तब आपका फायदा है, नहीं हटाया गया तब भी आपका फायदा है, क्योंकि आपने उस क्वेश्चन को उस तरीके से करके देखा। इसलिए मैंने उस क्वेश्चन सोल्व करा दिया था, हालाँकि वो क्वेश्चन ड्रॉप कर दिया गया था। क्लियर है? चलिए खैर ये जरूरी है। बहुत सारे बच्चे मैं देख रहा था, कुछ बच्चे कमेंट भी कर रहे थे उस टाइम पे कि सर क्वेश्चन का डेटा मुझे गलत लग रहा है। मैंने कहा सही है, क्वेश्चन का डेटा जो है ना गलत ही था उस क्वेश्चन का। अब यहाँ पे देखिए ये सेम क्वेश्चन है उसी तरीके से, आपकी जो मिश्रण की कीमत है वो देखिए इन दोनों के बीच में होनी चाहिए, है कि नहीं है? तो देखिए रख दीजिए अनुपात, इधर 25 रखिए, इधर 30 रखिए और बीच में अट्ठाईस दशमलव सात पाँच रखिए, और मुझे बताइए किस अनुपात में मिला रहे हो। तो ये होगा तीन दशमलव सात पाँच और ये होगा आपका 30 में से इसको घटाएंगे तो ये आ जाएगा एक पॉइंट दो पाँच, और एक पॉइंट दो पाँच से तीन दशमलव सात पाँच घटाएंगे तो तीन गुना बन रहा है, तो एक और तीन का अनुपात बनेगा और एक और तीन इस क्वेश्चन का आंसर है। उसका तीन एक आ रहा था, देख लीजिए कैसा लॉजिक है, अजीब सा अजीब सा, ठीक है, कॉन्सिडेंटली। खैर आ ही गया ना, एक अनुपात तीन है। चलिए मैं यहीं तक क्लास को रखता हूँ। आज की क्लास का क्या स्कोर रहा आप मुझे बताइएगा, क्लास कैसी लगी साथ में ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye, take care, love you all. जय हिंद, जय भारत, जय exampur, कर जय exampur.